नमस्कार, अभिवादन स्वीकार कीजिए हरप्रीत कौर का। आप देख रहे हैं हमारा ये लाइव और इंटरैक्टिव सत्र जो हम हमारे कक्षा दसवीं के छात्रों के लिए लेकर आए हैं। जी हाँ, आज का जो हमारा ये सत्र है हमारे दसवीं के छात्रों के लिए हिंदी विषय पर है और आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक से ले रहे हैं दूसरा पाठ जिसका शीर्षक है तुलसीदास राम लक्ष्मण परशुराम संवाद भाग एक। इसका मतलब कि आज के हमारे सत्र में हम इस पाठ का पहला भाग लेंगे और जितना भी हम पोर्शन इस पहले भाग में कवर करेंगे उसका अगला पोर्शन आप हमारे जो भविष्य में होने वाले लाइव और इंटरैक्टिव सत्र होंगे कक्षा दसवीं के इस पाठ से जुड़े हुए, उनमें आप देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि हमारा ये सत्र आप YouTube channel NCERT official पर भी अब से कुछ ही देर में देख पाएंगे और आप तब उसे डाउनलोड कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं भविष्य में रेफरेंस के लिए। आज का सत्र बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि हम सब कहीं ना कहीं रामायण के विषय के बारे में तो जानते ही हैं। तो ये जो आज रामायण में एक जो प्रसंग आता है जब श्री राम का विवाह होता है देवी सीता से और उस समय स्वयंवर में वो धनुष तोड़ते हैं, शिव धनुष तोड़ते हैं, तो उससे जुड़ा हुआ ये प्रसंग है और इसको हम जानेंगे, समझेंगे कैसे लय में हम इसे प्रस्तुत कर सकते हैं, इस बारे में भी जानकारी हम प्राप्त करेंगे आज के इस सत्र में। तो अगर आपके कोई भी प्रश्न है तो आप फ़ोन कर सकते हैं या फिर ईमेल कर सकते हैं। ईमेल आईडी आपके पास होती ही है हमेशा हमारी, जो है D T H dot class ten at C I E T dot N I C dot in. सारी इन्फॉर्मेशन फ्लैश होती है आपकी स्क्रीन पे, आप फ़ोन करें, आप ईमेल के माध्यम से भी हम तक पहुँचे, जैसे भी आपकी इच्छा हो, लेकिन अपने सुझाव, अपनी राय, अपनी प्रतिक्रिया हमारे साथ साझा ज़रूर करें। तो आज के इस सत्र में हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एक्सपर्ट, आपको चलिए उनसे हम इंट्रोड्यूस कराते हैं। आज हमारे साथ हैं डॉक्टर गिरीश कुमार तिवारी। सर नमस्कार, स्वागत है आपका।
नमस्कार हरप्रीत जी और सभी दर्शकों को भी हमारा नमस्कार।
जी सर, सहायक आचार्य हैं NCERT के भाषा शिक्षा विभाग से। और सर हमें बताएंगे सर कि आज जो हमारा ये सेशन होने जा रहा है इसमें आपने मुझे थोड़ी सी जानकारी तो ज़रूर दी थी कि जो वो विवाह वाला एक प्रसंग है उसमें जब श्री राम शिव धनुष तोड़ते हैं तो उससे जुड़ा हुआ ये प्रसंग है। तो सर एग्जैक्टली हम किस विषय में चर्चा करने वाले हैं?
आ, हरप्रीत जी <clears throat> जैसा कि आपने पाठ को प्रस्तुत किया और हमारे दर्शकों को बताया कि आज हम रामचरितमानस के एक प्रसंग धनुष भंग के प्रसंग को पढ़ने वाले हैं।
जी। जी।
तो नाम से ही धनुष भंग की जब बात आती है तो रामचरितमानस में जब राजा जनक अपनी पुत्री देवी सीता का विवाह करने के लिए स्वयंवर कर रहे थे तो उन्होंने एक शर्त रखी थी।
जी। हम्म।
उनके यहाँ एक विशाल काय धनुष था जिसे लोग भगवान शिव का धनुष भी कहते थे।
हम्म। जी।
तो उस धनुष को जो भी तोड़ देगा उसी से वो देवी सीता का विवाह करेंगे, ऐसा ऐसी शर्त उन्होंने रखी थी।
हम्म। जी।
तो इस धनुष भंग में उस धनुष के तोड़ने और देवी सीता के भगवान श्री राम से विवाह होने की जो कथा है उसका चित्रण तुलसीदास जी ने किया है, जिसके एक अंश को, जिसमें कि धनुष टूटता है, भगवान परशुराम का जनक के राज दरबार में आगमन होता है और भगवान राम से और लक्ष्मण से धनुष के टूटने पर कहा सुनी होती है, एक विवाद जैसा होता है।
जी। हम्म।
इतनी बात आज हम पढ़ेंगे इस भाग एक में।
जी। बिल्कुल।
इसके बाद के भाग में हम आगे की भी बात पढ़ेंगे उस प्रसंग में जो भी हुआ है।
जी।
तो अब पढ़ेंगे जरूर, लेकिन इसको सिर्फ रामचरितमानस के इस प्रसंग के रूप में न पढ़ के, बल्कि हमारे इस पाठ्य पुस्तक में एक गतिविधि दी गई है।
हम्म। जी।
वो गतिविधि क्या कहती है कि भाई दोहा और चौपाई।
हम्म।
अब ये दोहा चौपाई क्या है? तो दोहा और चौपाई दोनों काव्य रचना की एक विधा है।
हम्म।
हिंदी काव्य साहित्य में बहुत तरह की काव्य रचनाएं होती है, बहुत तरह के छंदों में रचनाएं होती हैं, जैसे दोहा, चौपाई, सवैया, कुंडलिये, इन बहुत सारे ऐसे छंद हैं जिनमें काव्य की रचना होती है।
जी। जी।
तो तुलसीदास जी ने अपने रामचरितमानस में दोहा और चौपाई छंदों का बहुतायत से प्रयोग किया है।
हम्म।
इसके अलावा भी बहुत सारे छंद हैं वहां पर, ऐसा नहीं कि सिर्फ यही है, लेकिन दोहा और चौपाई का बहुतायत से प्रयोग किया है।
जी। हम्म।
तो इनके पढ़ने के एक ढंग है, तो किस प्रकार से इसको पढ़ा जाता है ये हमारी पाठ्य पुस्तक की एक गतिविधि में दिया गया है कि इसको विविध लय में, विभिन्न प्रकार के लय में कैसे हम पढ़ सकते, इसका अभ्यास करें।
जी। हम्म।
तो हमारा प्रयास ये होगा कि हम उसी के साथ, उसी गतिविधि से जोड़ते हुए विद्यार्थियों को ये बताते हुए कि दोहा क्या है, चौपाई क्या है, लय क्या है, विविध प्रकार के लय क्या होते हैं और उसके साथ हम कैसे इसको पढ़ सकते हैं, इस पर बातचीत की जाए।
हम्म। जी। और सर जैसा कि आपने बताया कि हम लयबद्ध तरीके से आज इसे गुनगुनाएंगे भी, तो इसका मतलब जब भी कभी दोहा और चौपाई की बात होती है तो उन्हें हमेशा लयबद्ध तरीके से ही प्रस्तुत किया जाना चाहिए, जो उनके लिए है, उनके लिए बनी है।
वास्तविकता ये है कि जब भी कोई रचना, काव्य रचना जो है वो अगर छंदबद्ध है, दो तरह की काव्य रचनाएं होती है, एक छंदबद्ध और एक उन्मुक्त।
जी। हम्म। ओके।
छंदबद्ध रचना का ये मतलब होता है कि काव्य रचना के कुछ नियम कानून हैं, उन नियम कानून के तहत उसका निर्माण किया गया है।
हम्म।
जैसे दोहा की रचना करनी है तो उसके नियम बने हुए हैं, उनके तहत इसका निर्माण किया गया है।
जी। हम्म। ओके।
कितने चरण होंगे, कितनी मात्राएं होंगी, कितनी मात्रा पर आपको रुकना है, कितनी मात्राओं पर आपको गति देनी है।
अच्छा जी।
तो जब इस नियम के तहत रचना की जाएगी तो जब भी हम उसका पाठ करेंगे तो वह स्वाभाविक रूप से लयबद्ध हो जाता है।
ओके, ठीक है, ठीक है। तो सर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि हम शुरू करते हैं। जी।
तो हम एक बार सबसे पहले तो देखते हैं कि दोहा और चौपाई छंद क्या है, ताकि विद्यार्थियों को एक सामान्य परिचय मिल जाए।
बिल्कुल। जी।
तो दोहा और चौपाई ये दोनों एक मात्रिक छंद होता है। मात्रिक छंद क्या है? जहां काव्य की रचना करते समय हम मात्राओं की गणना करते हैं, मात्राओं की गिनती करते हैं, उन्हें हम मात्रिक छंद कहते हैं।
जी।
अब इन मात्राओं की गणना का नियम है जो कि एक अलग ही विषय है, उसके लिए एक अलग सत्र की आवश्यकता पड़ेगी, तो हम अभी उस पर नहीं जाएंगे।
जी।
कि मात्रिक छंद है जहां मात्राओं की गणना होती है।
जी।
कुछ छंद वार्णिक होते हैं जहां वर्ण अक्षरों की गिनती होती है, लेकिन दोहा और चौपाई दोनों मात्रिक छंद हैं।
हम्म। जी।
दोनों में चार चरण होते हैं।
जी।
अब दोहा के पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और दूसरे तथा चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं।
हम्म। जी।
यानी इसमें मात्राएं समान नहीं होती। पहले और तीसरे में एक समान तेरह मात्रा होती है, दूसरे और चौथे में ग्यारह मात्राएं होती हैं।
हम्म। जी।
चौपाई में भी चार चरण होते हैं, इसमें सोलह मात्राएं होती हैं और चारों चरण में ही सोलह मात्राएं होती हैं।
जी।
अब मैंने बात की यति और गति की। यति यानी कि ठहराव और गति यानी कि प्रवाह।
हम्म।
तो दोहा के जब हम पाठ करेंगे तो हमें हर तेरह मात्रा पर और ग्यारह मात्रा पर, जैसे पहले और तीसरे चरण को हम पढ़ेंगे तो तेरह तेरह मात्रा के बाद यानी जहां वो चरण अंत करता है वहां पे हमें रुकना होता है।
जी। हम्म।
और ग्यारह और तेरह मात्राओं पर जब ग्यारह मात्रा की बात है, यानी हम जब दूसरे और चौथे चरण को पढ़ रहे हैं तो उस समय हमें ग्यारह मात्रा यानी उस चरण के अंत पर रुकना पड़ता है।
जी।
जैसे हनुमान चालीसा में एक दोहा लिया गया है, लाल देह लाली लसय।
हम्म।
अब ये पहला चरण होता है, तो ये लाली लसय के पर आकर अंत होता है और अगर हम इनकी मात्राओं की गिनती करेंगे तो ये पूरा तेरह मात्रा होगा।
हम्म। जी, जी।
लाल देह लाली लसय अरुधरि लाल लंगूर, अब ये दूसरा चरण है, तो ये ग्यारह मात्राएं हैं इस पे, तो ये ग्यारह मात्राओं के बाद हम रुकते हैं अरुधरि लाल लंगूर, वज्र देह दानव दनल जय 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 कपिसूर।
हम्म। जी। हम्म।
तो इस तरीके से वहां पर हमें रुकना होता है ताकि वो लय बन सके, वो गति बन सके।
सर, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि दोहे और चौपाई में क्या अंतर है और इसके नियम क्या हैं?
आप चूंकि हमारे पाठ्य पुस्तक में एक गतिविधि के रूप में दिया गया है इसको कि भाई दोहा और चौपाई को पढ़ने के पारंपरिक ढंग हैं, तो आपसे ये प्रश्न शायद पूछा जाए परीक्षा में, चूंकि परीक्षा है और ये दूसरों की इच्छा पर ही निर्भर है, तो शायद ये पूछा जाएगा कि भाई दोहा और चौपाई छंद में क्या अंतर है, कितनी मात्राएं होती हैं, कितनी मात्राओं पर यति है यानी रुकाव है, कितनी मात्राओं पर गति है यानी कि प्रवाह, ये पूछे जा सकते हैं प्रश्न, इसकी संभावना बनती है।
जी। हम्म। जी। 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 जी।
तो अब ये एक दोहा और चौपाई छंद का मैंने सामान्य परिचय दिया अपने विद्यार्थियों को।
हम्म।
अब हम आते हैं, आगे बढ़ते हैं, लय क्या होता है।
हम्म।
लय एक समान गति को लय कहते हैं।
जी।
और लय की बात वैसे तो जीवन में हर जगह लय का महत्व है, हम कोई भी कार्य करते हैं उसमें अगर गति सामान्य है तो वह काम लयबद्ध माना जाता है, लेकिन संगीत में इसका बहुत महत्व है।
हम्म। हम्म।
और संगीत की जो तीनों विधा है, गायन, वादन और नृत्य, इन तीनों में लय की महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
हम्म। जी।
और साधारण तौर पर लय को तीन प्रकार के बताए गए हैं, विलंबित लय, मध्य लय और द्रुत लय।
हम्म।
विलंबित का अर्थ होता है देर से, धीमी गति का।
जी। हम्म।
तो जब लय धीमी होती है तो उसको विलंबित कहते हैं। जब लय साधारण हो जाती है यानी विलंबित से थोड़ा तेज हो जाता है तो उसको मध्य लय कहते हैं।
ओके।
और जब साधारण से अधिक तेज हो जाए तो उसे हम द्रुत लय कहते हैं।
जी।
अगर उदाहरण के रूप में समझना हो तो घड़ी के एक सेकंड को अगर हम मान लेते हैं कि यह मध्य लय है तो एक बटा दो सेकंड जो होगा वो विलंबित लय होगा और दो सेकंड द्रुत लय के बराबर होगा।
हम्म। जी।
यानी एक का आधा जो हो जा रहा है वो विलंबित हो जा रहा है और एक का दो गुना यानी हम उससे दुगनी तेज गति से काम कर रहे हैं तो वो द्रुत हो जा रहा है।
जी।
ये एक लय का सामान्य परिचय है।
जी।
अब इसको पढ़ने के जो ढंग होंगे तीनों लय में कैसे हम पढ़ सकते हैं, इस पर भी मैं प्रयास करता हूं कि मैं विद्यार्थियों को समझा पाऊं ये बात कि कैसे पढ़ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले चौपाई, चूंकि हमारे पाठ्य में चौपाई से ये शुरू हो रहा पाठ्य पुस्तक में, तो चौपाई से हम शुरू करते हैं। नाथ शंभु धनु भंज निहारा, होई ही केऊ एक दास तुम्हारा। ये मध्य लय का उदाहरण है।
जी।
अब इसी को अगर हमें द्रुत करना होगा, तेज करना होगा, तो हम इसको इस प्रकार से पढ़ेंगे।
हम्म।
नाथ शंभु धनु निहारा होई है केहू एक दास तुम्हारा, आए सुकाह कहे किन मोहि सुनी रिसाई बोले मुनि केहू। तो इस प्रकार से गति तेज हो जाती है।
तो सर ये निर्णय कैसे लिया जाता है कि किस लय में या किस गति में ये जो चौपाई है पढ़ी जाएगी?
ये ऐसा कोई जो है सार्वभौमिक नियम नहीं है कि इसी लय में पढ़े जाना चाहिए। ये पाठक के अपनी रुचि पर निर्भर करता है।
हम्म।
और कभी-कभी जब हमारी परंपरा में अखंड रामायण के पाठ करने की बात की गई है, जैसे 24 घंटों में पूरा रामचरितमानस का पाठ करना होता है, तो जब वैसी स्थिति होती है तो हम द्रुत लय का प्रयोग करते हैं, क्योंकि हमारे पास निश्चित समय अवधि है, उसी में हमें पूरा करना होता है।
जी। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इस प्रकार से हम इसको पढ़ते हैं।
जी।
अब अगर इसके अर्थ को देखा जाए कि ये कह क्या रहे हैं, तो प्रसंग मैंने पहले ही बताया कि धनुष टूट चुका है, सीता जी का स्वयंवर रचाया गया है, स्वयंवर में अलग-अलग राज्य के राजा आए हुए हैं और सबने प्रयास किया, कोई धनुष नहीं तोड़ पाया।
हम्म। हम्म।
अंत में भगवान श्री राम जी ने अपने गुरु के आदेश पर प्रयास किया और धनुष टूट जाता है, धनुष भंग हो जाता है। भंग होने के बाद जो उसकी गर्जना होती है, तो उसकी गर्जना महेंद्र पर्वत पर बैठे उस समय जो परशुराम जी तपस्या लीन थे उन तक पहुंचती है और वो सीधा जनक जी के दरबार में पहुंचते हैं और पूछते हैं कि ये कुकृत्य, ये प्रख्यात शिव धनुष को तोड़ने का जो दुष्कर्म है, जो कुकृत्य है, ये किसने किया?
हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि वो धनुष भगवान शिव ने परशुराम जी को दिया था और परशुराम जी ने उसको राजा जनक के दरबार में सुरक्षित रखने के लिए दिया था और वो टूट जाता है।
हम्म। हम्म।
तो उसका जो क्रोध है वो परशुराम जी की भाषा में झलकता है और वो गुस्से में पूछते हैं, अपना फरसा उठाए पूछते हैं कि ये कुकृत्य किसने किया है।
हम्म।
तब भगवान श्री राम जो है उनको कहते हैं कि हे नाथ, हे स्वामी, हे ऋषिवर, भगवान शिव के इस महान धनुष को तोड़ने वाला कोई आपका एक दास, आपका सेवक ही हो सकता है। नाथ शंभु धनु भंजन हारा, भगवान शिव के धनुष को तोड़ने वाला हो ही क्यों एक दास तुम्हारा, कोई एक आपका सेवक ही हो सकता है। यहां पर यह भी वो कह रहे हैं कि यहाँ ये कोई सामान्य प्राणी के वश की बात नहीं है जो इस धनुष को तोड़ दे।
हम्म।
कोई आपका सेवक होगा, यानी कोई ईश्वर खुद को तो ये नहीं कहेगा कि मैं ईश्वर हूं, तो कोई वो क्या बता रहा है कि कोई आपका सेवक यानी कोई आपसे शक्तिमान होगा, अगर कोई आप जैसा गुणों वाला होगा जो इस धनुष को ले सके और इस धनुष का भार वहन कर सके, तभी वो इसको तोड़ पाएगा। तो वही कह रहे कि ये कोई आपका एक सेवक ही है।
हम्म।
आयशु काह कहय किन मोही, सुनी रिसाई बोले मुनि कोही। तब वो कहते हैं कि जो भी आज्ञा हो मुझसे कहिए। भगवान श्री राम कहते हैं परशुराम जी से कि यही दास मैं ही हूं, से, सेवक आपका, जिसने आपका ये शिव धनुष तोड़ा है, तो अगर कोई आज्ञा हो तो मुझसे कहें। तो इस पर, इस बात को सुन के परशुराम जी का क्रोध और बढ़ जाता है। कहते हैं सुनी रिसाई बोले मुनि को ही, गुस्से में कहते हैं, सेवक सो जो करे सेवकाई।
हम्म।
सेवक वो होता है जो सेवा का कार्य करता है। अरि करनी करी करिय लड़ाई, अरि का मतलब शत्रु से है, अरि मतलब शत्रु होता है। तो जो शत्रु का काम करता है, जो शिव को धनुष को तोड़ दिया, जिसे मैंने राजा जनक के दरबार में सुरक्षित रखने के लिए दिया था, जो उस धनुष को तोड़ देता है तो वो तो शत्रु के समान है, और शत्रु से सेवा की बात नहीं की जा सकती, उससे तो फिर लड़ाई ही करना होगा, उससे तो फिर युद्ध ही करना होगा।
हम्म। जी बिल्कुल।
बात आगे बढ़ती है, सुनहु राम जहि शिव धनु तोरा। हे राम सुनो, जिसने भी ये शिव धनुष को तोड़ा है, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा, वो उसी प्रकार से मेरा शत्रु है जैसे कि सहस्रबाहु मेरा शत्रु हुआ करता था।
हम्म।
फिर अभी भी उनका क्रोध शांत नहीं हुआ है, वो अपनी बात कह रहे हैं, भगवान राम खड़े मुस्कुरा रहे हैं और उनके बगल में लक्ष्मण जी भी खड़े हैं, वो भी सारी बातों को सुन रहे हैं, लेकिन वो मुस्कुरा नहीं रहे, उनका क्रोध जो है अब धीरे धीरे जागृत हो रहा है। क्योंकि श्री राम जी और लक्ष्मण जी के स्वभाव में बहुत फर्क है। लक्ष्मण क्रोधी स्वभाव के हैं, उनका क्रोध जल्द जागृत होता है, तो अब धीरे धीरे उनका क्रोध जागृत हो रहा है।
जी। हम्म।
और परशुराम जी कहते हैं, सो बिलगाऊ बिहाई समाजा, न तमारे जय हैं सब राजा। यानी जिसने भी उस धनुष को तोड़ा हो, वो इस समाज से, क्षत्रियों के इस समाज से वो अलग खुद ब खुद आ जाए, नहीं तो सारे राजाओं को इसका दंड मिलेगा और सब मृत्यु के भागी होंगे।
जी।
वैसे भी परशुराम जी के विषय में ये कहा गया कि 21 बार उन्होंने पूरी पृथ्वी को क्षत्रियों से विहीन कर दिया था, तो वो कहते हैं कि वैसी ही घटना फिर हो जाएगी और ये सारे राजा जो है वो मृत्यु को प्राप्त होंगे।
हम्म। जी। हम्म।
अब तक जो लक्ष्मण जी सुन रहे थे बातों को, अब क्या कि उनके जो सहने की सीमा थी वो खत्म हो चुकी है, समाप्त हो चुकी है।
हम्म।
अब वो कह रहे हैं, अब वो प्रत्युत्तर दे रहे हैं, सुनी मुनि बचन लखन मुस्काने, बोले पर सुधर ही अमाने। अब वो क्या कहते हैं कि इतनी सारी बातों को सुनकर लक्ष्मण जी है क्या, वो मुस्कुरा रहे हैं, लेकिन वो मुस्कुराहट कैसी है? वो व्यंग वाली मुस्कुराहट है, वो किसी का तिरस्कार, किसी का अनादर करने वाली मुस्कुराहट है।
हम्म।
वो ऐसे मुस्कान देते हुए और परशुराम जी से कहते हैं, क्या कहते हैं? बहुधन हूं तोरी लरिकाई, कबहु न असि ऋषि किन्हि गोसाई। बहुत धनुष हमने अपने बचपन में तोड़ा है खेलते समय, लेकिन ऐसी क्रोध, ऐसा गुस्सा तो कभी प्रभु ने, कभी ऋषिवर ने नहीं किया। तो फिर आज ऐसा क्या आन पड़ा? यही धनु पर ममता के ही हेतु, सुनी रिसाई कह भृगुकुल केतु।
तो इस धनुष पर इतना मोह क्यों?
हम्म।
इस धनुष में ऐसा क्या खास बात है, हे भृगुकुल केतु हमें बताएँ।
हम्म।
अब जो भृगुकुल केतु शब्द है, ये तीन अलग-अलग शब्दों को एक साथ तुलसीदास जी ने संयोजित कर दिया है।
हम्म। जी।
भृगु कुल केतु।
हम्म।
कुल का मतलब होता है वंश, हम किस कुल से संबंध रखते हैं।
जी। जी।
तो परशुराम जी जो है वो भृगु ऋषि के कुल से संबंधित थे, इसलिए उनको कहा भृगुकुल।
हम्म। ओके।
केतु का मतलब होता है ध्वजा, झंडा।
अच्छा। हम्म।
अब ध्वजा क्या है, झंडा के क्या काम है? ये राष्ट्र, अगर राष्ट्र के ध्वज की बात करें तो राष्ट्रीय अस्मिता की बात करता है, पहचान की बात करता है।
एक पहचान बताता है ध्वज। जी।
तो ऐसे ही जो भृगुकुल केतु कहा गया है, मतलब एक तरीके से भृगुकुल परशुराम जी के तेज से, उनके व्यक्तित्व से जाना जाता है, ऐसा उनका व्यक्तित्व है, वो ध्वज के रूप में है।
हम्म।
तो इसीलिए उन्होंने कहा लक्ष्मण जी कि हे भृगुकुल केतु, हे ऋषिवर, इस धनुष पर आखिर आपकी ऐसी ममता क्यों है, ये मुझे बताएँ। अब जब बात आती है, इतनी बात जब आ जाती है, तब अब परशुराम जी और भी बौखला उठते हैं कि मैं कह रहा हूं कि जो बाहर जिसने धनुष को तोड़ा हो वो बाहर आए, और ये दोनों बालक जो है वो हमें बहका रहे हैं, इधर उधर की बातों में उलझा रहे हैं, और ये दूसरा बालक तो मेरा तिरस्कार भी कर रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
लक्ष्मण जी चूंकि तिरस्कार करते हुए कुटिल मुस्कान के साथ वहां उनसे बात करते हैं, तो फिर वो उनका क्रोध और बढ़ जाता है और फिर वो कहते हैं, अब नीचे जो बात कही गई है ये चौपाई छंद में नहीं आती है, अब ये नीचे वाली बात दोहा छंद में आती है।
हम्म। व्यंग कसते हैं। जी। हम्म। जी। हम्म।
अच्छा, रामचरितमानस की एक खास बात और ये है, जैसा कि जो रामचरितमानस के मर्मज्ञ जो विशेषज्ञ लोग हैं उन लोगों ने जो एक नियम बनाया है कि रामचरितमानस का जब हम पाठ करते हैं तो हम उसकी समाप्ति किसी दोहे पर ही करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इत्तेफाक से आज हम लोग भी इसी दोहे के साथ ही समाप्त करेंगे।
जी।
तो उन्होंने कहा कि भाई ये दोहा छंद है, तो अब दोहे में क्या है कि चार चरण है, तो चार चरण में दो में तेरह मात्राएं और दो में ग्यारह मात्राएं।
हम्म। हम्म।
तो अब अगर हम इसको चौपाई की तरह पढ़े तो हम इसको पढ़ नहीं पाएंगे, हमें उसको उसी लय में पढ़ना होगा, दोहा के हिसाब से ही पढ़ना होगा, उतने ही मात्रा पर देना होगा।
हम्म।
तो अब परशुराम जी क्रोध में आते हैं और कहते हैं, रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभार, धनु ही समा त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार।
जी।
अब वो क्रोध में आते हैं और कहते हैं, रे राजा के छोकरे दुष्ट बालक, तुम काल के सामने भी खड़े होके अपने आप को नहीं संभाल रहे हो, अपनी वाणी को नहीं संभाल रहे हो, और भगवान शिव के इस महान धनुष को तुम बचपन में तोड़ी गई धनुरियों के समान बता रहे हो।
जी। जी।
तो अपने आप को, अपनी वाणी को संभालो। अब इसके आगे की जो चौपाइयाँ होंगी जब हम पढ़ेंगे तो उसमें वो लक्ष्मण जी को कह रहे हैं कि तुम क्यों काल के मुख में जाना चाहते हो, तुम क्यों अपनी मृत्यु को बुला रहे हो।
बिल्कुल।
ये सारी बातें आगे वाली चौपाइयों में जब हम भाग दो पढ़ेंगे तब हमें देखने को मिलेगा।
हुँ।
लेकिन यहाँ पर उनका क्रोध जो है बिल्कुल अपनी पराकाष्ठा पर पहुँच जाता है और वो धमकाने वाले अंदाज में लक्ष्मण जी से कहते कि रे राजा के छोकरे दुष्ट बालक, संभालो अपने आप को, तुम काल के सामने खड़े हो और अपनी जीवा पर तुम अभी भी लगाम नहीं दे रहे हो।
जी।
तुम भगवान शिव के इस महान धनुष को धनुरियों के समान बता रहे हो। तो वाद विवाद बढ़ता है, लक्ष्मण जी भी कुछ कहते हैं, फिर वो आती है बातें, ये सारी बातें बढ़ती जाती हैं।
जी।
फिर कुछ देर के बाद भगवान श्री राम लक्ष्मण जी को शांत कराते हुए आगे बात फिर होती है।
हुँ।
अब अगर इसको हमें देखना हो, दृश्य रूप में देखना हो अगर हमें, ये तो मैंने पढ़ के बताया, अगर इसको दृश्य रूप में देखना हो हमें तो हम रामानंद जी सागर द्वारा रचित जो रामायण धारावाहिक हुआ है उस धारावाहिक के इस अंग को बहुत अच्छे से देख के समझ सकते हैं।
हुँ। जी। हुँ। जी।
उसमें जब ये सारी बातें होती हैं तो लक्ष्मण जी जवाब देते हैं कि वो कहते हैं परशुराम जी की मेरी नज़रों से दूर हट जाओ।
हुँ।
तो लक्ष्मण जी कहते हैं कि प्रभु समस्या आपकी है, आप अपनी नज़रें बंद कर ले, मैं दिखाई ही नहीं दूँगा।
बिल्कुल।
तो इस तरह से वाद विवाद चल रहा है दोनों के बीच में। तो बहुत ही सुंदर चित्रण इसका किया गया है वहां पर
जी।
रामानंद सागर जी द्वारा।
हुँ।
धनुष भंग के प्रसंग से तो स्वयंवर की रचना हो रही है और वहां पर आगमन हो रहा है ऋषिवर का अपने दोनों शिष्यों के साथ, और स्वयंवर की प्रक्रिया शुरू होती है।
हुँ।
वहां पर सारे राजा महाराजा जो भी हैं वो प्रयास करते हैं और धनुष तोड़ नहीं पाते हैं, एक दूसरे का मजाक भी उड़ाते हैं, एक दूसरे पर व्यंग कसते हैं।
हुँ।
और जब भगवान श्री राम धनुष तोड़ने के लिए उठते हैं तब और भी लोग व्यंग करते हैं कि लो अब ये चूहा भी चला।
जी। बिल्कुल, क्योंकि वो उस वक़्त काफ़ी उम्र में कम भी थे।
हाँ, वो उम्र में कम थे, नवयुवक ही थे, तो अब उनको लगा कि जहां हम सारे जैसे शक्तिशाली राजा जो है धनुष नहीं उठा पाए, प्रत्यंचा नहीं चढ़ा पाए, थक गए, वहां पर अब ये चूहा चला धरती हिला उठाने, ऐसे ऐसे उसमें संवाद आए हैं रामचरितमानस में।
जी। जी। और और उस वक़्त तो वो एक राजकुमार भी थे बल्कि राजा भी राजा भी नहीं थे वो उस वक़्त।
राजा भी नहीं थे, वो राजकुमार ही थे अभी।
जी। हुँ।
तो बड़ा ही सुंदर इसका वहां पर चित्रण किया गया है। तो मैं अपने दर्शकों से ये अनुरोध करूंगा, हालांकि सबने देखा होगा रामचरितमानस, और कोविड के समय में तो दूरदर्शन पर इन रामचरितमानस और महाभारत को फिर से इसलिए दिखाया गया था कि हम सब लोग घर में रहें और कुछ धर्म की शिक्षा भी ले सके, कुछ अपने महाकाव्यों पुराणों के विषय में भी जान सके और घर में रहकर खुद को व्यस्त कर सके।
जी। जी। हुँ। जी, और सर अर्थ अगर समझ आ जाए और लयबद्ध तरीके से जब इसे प्रस्तुत किया जाता है तो तो हमारे मस्तिष्क में भी एक तरह का चित्रण अ, बनने लग जाता है।
अब बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही चित्रण कवि का या पाठक का या वक्ता का काम ही ये होता है कि शब्द चित्र खींचकर अपने दर्शकों या अपने श्रोताओं के मन में उसका चित्रण कर दे।
जी। जी। हुँ।
जब ऐसा हो जाता है तो फिर इन पाठ्य पुस्तकों की ज़रूरत नहीं होती, ये आपके मस्तिष्क में इस प्रकार से छप जाता है कि ये कभी विस्मृत नहीं होना है, इसे कभी भूलना नहीं है।
जी, बिल्कुल। हुँ। जी। सर, हमारे पास समय का थोड़ा अभाव है, इसलिए अगर हम जल्द सी थोड़ा-सा वो एक्टिविटी सर अगर देख लें अब, जो आप हमारे विद्यार्थियों को और छात्रों को बताना चाहते हैं।
हाँ, मैंने वो एक्टिविटी के लिए जो एक उदाहरण दिया अभी द्रुत और विलंबित लय में पढ़कर, मैं एक बार फिर से उसको दोहरा दे रहा हूँ।
जी। हुँ। जी।
जब हम द्रुत लय की बात करेंगे तो ये चौपाई जो हमारे सामने पड़ी हुई है, बहुधन हूँ तोरी लरिकाई, कबहु न असि ऋषि किन्ह गोसाई, ये विलंबित लय है।
जी।
अब इसको हम थोड़ा और तेज करते हैं।
हुँ।
बहु धनु ही तोरी लरिकाई, कबहु न असि ऋषि किन्ह गोसाई, ये विलंबित मध्य लय हो गया। अब द्रुत लय की अगर हम बात करें तो ये और तेज हो जाएगा। बहु धनु ही तोरी लरिकाई, कबहु न असि ऋषि किन्ह गोसाई।
हुँ।
तो इस प्रकार से हम इसको घड़ी से देखकर भी देख सकते हैं कि कितना समय लग रहा है तीनों तरीके से पढ़ने में।
जी।
तो हमें ये समझ में आ जाएगा कि विलंबित लय, मध्य लय और द्रुत लय में क्या अंतर है।
जी, बिल्कुल।
वास्तविकता ये कि ये गति ही है, किसी भी काम को करने की एक समान गति जो होती है वो लय कहलाती है।
हुँ।
तो अगर ये धीमी है तो विलंबित हो गया, अगर ये थोड़ा सामान्य हुआ तो मध्य हो गया, और अगर ये थोड़ा तेज हुआ तो द्रुत हो गया।
जी।
और मुझे लग रहा है कि घड़ी अब इशारा कर रही है और लगभग हम लोगों ने पाठ भी समाप्त कर दिया है।
जी। बिल्कुल। जी। तो हम कहते भी हैं सर कि लय में हमेशा एक लय के साथ चलना चाहिए, एक रिदम के साथ चलना चाहिए।
जी।
और यहाँ पर तो हमने दोहे और चौपाई की बात करी, इनका अंतर जाना और लय के बारे में जाना, गति के बारे में जाना, और इतना सुंदर ये तुलसीदास राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, हमने इसका अर्थ समझा और इसको हमने काफ़ी एंजॉय भी किया। इस पूरे सत्र के लिए सर हम आपका धन्यवाद देते हैं।
आ, आपका भी धन्यवाद हरप्रीत जी, और सभी दर्शकों को भी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी। जी, बिल्कुल। हम उम्मीद करते हैं कि हमारे जितने भी दर्शक हैं, हमारे जितने भी छात्र हैं, उन्हें इस सत्र में काफ़ी मज़ा आया होगा। और जहाँ तक बात है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू की, तो आपने काफ़ी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो नोट कर लिए होंगे। अब समय है इस सत्र को यहीं पर विराम देने का, लेकिन अब से कुछ ही देर में आप देखेंगे हाँ हमारा अगला लाइव एंड इंटरैक्टिव सेशन। जी हाँ, ये हमारा जो सेशन होगा ये साइंस सब्जेक्ट पर होगा और टॉपिक रहेगा the human eye and the colourful world. तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए और इस सत्र से मुझे यानी हरप्रीत कौर को दीजिए अनुमति। नमस्कार।